ओके जनाब, देन आता है सबसे difficult topic of pharmacology, that is the CNS pharmacology. तो हमने इसको ज़रा बेसिक्स से शुरू करना है ताकि हम एक बार बेसिक्स को कवर कर लेंगे तो हम सिंपल टू कम्प्लेक्स मूव करेंगे, ठीक है। अच्छा, इस वीडियो में हमने जस्ट neurotransmitters पढ़ने हैं जो CNS में पाए जाते हैं। उनमें से कौन से neurotransmitters हैं जो एक्साइटेटरी होते हैं, कौन से हैं जो इनहिबिटरी होते हैं, कौन से neurotransmitters वो हैं जो मिक्स्ड होते हैं, दैट इज़ उनके कुछ रिसेप्टर्स एक्साइटेटरी होते हैं, कुछ रिसेप्टर्स इनहिबिटरी होते हैं। मतलब कोई भी neurotransmitter on the basis of its receptors define होगा, वेदर इट इज़ एक्साइटेटरी और इनहिबिटरी। इसमें हम ये देखेंगे कुछ neurotransmitters प्योरली एक्साइटेटरी हैं, कुछ प्योरली इनहिबिटरी हैं और कुछ मिक्स्ड हैं, ठीक है। और डिफरेंट जो उनके रिसेप्टर्स हैं उनको हम क्लासीफाई करेंगे और उन रिसेप्टर्स पर जो एगनिस्ट एक्ट कर रहे हैं वो देखेंगे, जो एंटेगनिस्ट एक्ट कर रहे हैं वो देखेंगे। So let's start. टोटल हमने दस neurotransmitters देखते हैं और फिर एट the end हम उनको क्लासीफाई कर देंगे, इनमें से कौन से प्योरली इनहिबिटरी थे, कौन से प्योरली एक्साइटेटरी थे और कौन से मिक्स्ड थे, ठीक है। पहला neurotransmitter एसिटाइलकोलिन, जिसको हम अच्छी तरह से जानते हैं। तीन इंपॉर्टेंट रिसेप्टर्स होते हैं इसके, M one, M two and nicotinic receptor. M one पर मस्कुलिन एक्ट करती है और एम वन नेचर में एक्साइटेटरी होता है, एम टू नेचर में इनहिबिटरी होता है और निकोटिनिक रिसेप्टर नेचर में एक्साइटेटरी होता है, which means acetylcholine is a mixed neurotransmitter. M one पे एक्ट करना होता है मस्कुलिन ने, एम वन को इनहिबिट करती है एट्रोपिन और पायरेंजिपिन। एम टू पर एक्ट करना होता है बिथानिकोल ने और एम टू को इनहिबिट करती है एट्रोपिन। एन पर निकोटीन ने एक्ट करना होता है, ठीक है। और एक्साइटेटरी है, अब हम देखेंगे कि एक्साइटेटरी मोस्टली एक्ट करते हैं through decreasing the potassium conductance and increasing the I P three and DAG, ठीक है। जबकि और एक्साइटेटरी एक्ट करेंगे by increasing the cation conductance, ठीक है। लेकिन जो साइक्लिक ए एम पी का लेवल है ना, हम इसको देखेंगे कि ये एक्साइटेटरी में भी और इनहिबिटरी में दोनों में ज़्यादा हो रहा है। फिर उसका जो फर्दर डिपेंड करता है कि फर्दर ये कौन सी प्रोटीन्स की ट्रांसक्रिप्शन करा रहा है और फर्दर कौन से चैनल्स की ये आ, वो करा रहा है, फॉर्मेशन करा रहा है। तो साइक्लिक ए एम पी इतना कोई डेफिनेटिव नहीं है, लेकिन I P three और डैग हमेशा एक्साइटेटरी में ज़्यादा होंगे और पोटेशियम हमेशा इनहिबिटरी में ज़्यादा होगा पोटेशियम कंडक्शन, ठीक है। तो ये हमने देख लिया। Then second neurotransmitter is dopamine. Dopamine के दो इंपॉर्टेंट रिसेप्टर्स हैं, D one and D two. D one देखा जाए तो इनहिबिटरी होता है और डी टू भी इनहिबिटरी होता है, विच मीन्स कि dopamine is a purely inhibitory neurotransmitter, ठीक है। अच्छा, तो डी वन रिसेप्टर पर एक्ट करता है डाईहाइड्रोक्सीडीन और डी वन को ब्लॉक कर रहे होती हैं फिनोथायाजीन्स, ठीक है। डी टू को एक्टिवेट कर रहे होते हैं ब्रोमोक्रिप्टिन, हमने नाम पहले भी सुना हुआ है इसका, और डी टू को ब्लॉक कर रही होती हैं फिनोथायाजीन, ब्यूटारोफिनोन्स एंड हेलोपेरिडोल, ठीक है। ये हमने याद कर लिया और हम देख लिया दोनों ही इनहिबिटरी हैं। जो आ, ये है हमारे पास प्री साइनेप्टिकली जो D one receptor, sorry D one तो प्योरली इनहिबिटरी, जो डी टू है वो प्री साइनेप्टिकली कैसे पोटेशियम सॉरी कैल्शियम की कंडक्टेंस को कम करके इनहिबिटरी हैं और पोस्ट साइनेप्टिकली पोटेशियम की कंडक्टेंस को इंक्रीज करके इनहिबिटरी हैं। तो हमने डी डोपामिन को देख लिया, इसको डी वन और टू है दोनों ही इनहिबिटरी हैं। और हमने एसिटाइलकोलिन को देख लिया कि एम वन इनहिबिटरी था जबकि M two sorry M one excitatory था जबकि एम टू क्या है इनहिबिटरी है। और मोस्टली हम यही देखेंगे जो वन वाला होता है ना वो एक्साइटेटरी होता है, जो टू वाला होता है वो इनहिबिटरी होता है। नोर एपिनेफ्रिन को देख लेते हैं। तो नोर एपिनेफ्रिन के हमारे पास चार रिसेप्टर्स होते हैं, alpha one, alpha two, beta one and beta two. इसको देखें तो अल्फा वन एक्साइटेटरी है, टोल्ड अल्फा टू इनहिबिटरी है, बीटा वन एक्साइटेटरी है और बीटा टू इनहिबिटरी है, ठीक है। अल्फा वन पर एगनिस्ट के लिए तौर तौर पर एक्ट करता है फिनाइलेफ्रिन और इनहिबिटर होता है प्राजोसिन। अल्फा टू पे एगनिस्ट होता है क्लोनिडीन और इनहिबिशन होती है उसकी योहिम्बिन से। बीटा वन पे एगनिस्ट होता है आइसोप्रोटेरेनॉल और डोब्यूटामिन और इस पर इनहिबिटर होता है एटेनोलोल। बीटा टू पे एगनिस्ट होता है अल्ब्यूटेरोल और एंटेगनिस्ट होता है बिटोक्सामिन, ठीक है। ये देख लिया। और इसमें हम देख लिया कि अल्फा वन एक्साइटेटरी है और अल्फा टू इनहिबिटरी है, बीटा वन एक्साइटेटरी है और बीटा टू इनहिबिटरी है। बस इंपॉर्टेंट बात है, पता होना चाहिए। देन है सेरोटोनिन, जिसको हम फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टो ट्रिप्टामिन भी कहते हैं, फाइव एच टी भी कहते हैं। इसका फाइव एच टी वन है, फाइव एच टी टू है, फाइव एच टी थ्री है और फाइव एच टी फोर, चार रिसेप्टर्स हैं। जो five H T one A है और five H T two A है। Five H T one A inhibitory है, five H T two A, five H T three और फाइव एच टी फोर तीनों एक्साइटेटरी है। मतलब कि सेरोटोनिन क्या हुआ, एक मिक्स neurotransmitter हुआ और नॉर एपिनेफ्रिन भी मिक्स neurotransmitter है, ठीक है। फाइव एच टी वन ए पर एक्ट करती है एप्टापिरोन। एप्टापिरोन के अलावा ना इसका एक पार्शियल एगनिस्ट होता है बस्पिरोन, ये पता होना चाहिए कि फाइव एच टी वन ए पे बस्पिरोन एक्ट करना होता है और फाइव एच टी वन ए है जो इनहिबिटरी है बस, बाकी तो तीनों एक्साइटेटरी हैं। Five H T two A बड़ा इंपॉर्टेंट है कि five H T two A पे एल एस डी ने एक्ट करना होता है, वो इसका एगनिस्ट है, उसका एंटेगनिस्ट होता है clozapine, risperidone and olanzapine. Clozapine, olanzapine and risperidone, ये फाइव एच टी टू ए के एंटेगनिस्ट है, ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना है, ठीक है। फाइव एच टी थ्री जो कि हमारे स्टमक में होता है, जी I T में होता है, इस पर एक्ट कर रहा होता है टू मिथाइल फाइव एच टी और ऑन्डेनसेट्रॉन इसका एंटेगनिस्ट होता है और बाकी इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। तो फाइव एच टी वन है, फाइव एच टी टू है, फाइव एच टी थ्री और फाइव एच टी फोर। सेरोटोनिन कैसा है, एक मिक्स्ड neurotransmitter है। चौथा है ग्लूटा सॉरी फिफ्थ है ग्लूटामेट। ग्लूटामेट के होते हैं चार important receptors, N M D A, A M P A, kainate receptor, metabotropic receptor. इसमें आप देखेंगे कि N M D A excitatory है, ए एम पी एक्साइटेटरी है, काइनेट एक्साइटेटरी, लेकिन जो मेटाबोट्रॉपिक रिसेप्टर है उसका आ, उस, उसमें इनहिबिटरी एक्शन भी आता है और एक्साइटेटरी एक्शन भी आता है, which makes glutamate a mixed neurotransmitter. N M D A receptor पे एन एम डी ए का ही एगनिस्ट एक्ट करते हैं, ए एम पी ए पे ए एम पी एक्ट करता है, काइनेट पे काइनिक एसिड या काइनेट इटसेल्फ एक्ट करता है। और इस तरह वो थोड़ी लंबी फॉर्म्स हैं कि इसको याद करना सच इंपॉर्टेंट नहीं है फॉर टाइम बीइंग, लेकिन हमें ये पता होना चाहिए कि N M D A, A M P A, kainate तीनों एक्साइटेटरी neurotransmitter, जबकि मेटाबोट्रॉपिक एक्साइटेटरी भी है और इनहिबिटरी भी है, और ये ग्लूटामेट के चार रिसेप्टर्स हैं। अब हम डिफरेंट जो ड्रग्स पढ़ेंगे ना आगे तो हमें ये, ये दोबारा आएंगे सारे रिसेप्टर्स, तो आपने याद रखते हैं कौन सा रिसेप्टर कौन सा neurotransmitter का है, ठीक है। अच्छा, देन गाबा रिसेप्टर बड़ा फेमस है। गाबा के दो फॉर्म्स होती हैं, GABA A and GABA B. GABA A पर एक्ट करते हैं बेंजोडाइजेपिन्स, बार्बिचुरेट्स और जोल्पिडेम, ये जी ड्रग्स होती हैं जिन जो गाबा ए पर एक्ट कर रही होती हैं, और इसका एंटेगनिस्ट होता है पिक्रोटॉक्सिन, ठीक है। और गाबा ए इज़ इनहिबिटरी. इसी तरह गाबा बी है, इसका एगनिस्ट होता है बैक्लोफेन और इसका एंटेगनिस्ट होता है सेक्लोफेन, ठीक है, बैक्लोफेन और सेक्लोफेन, ठीक है, और ये भी इनहिबिटरी होता है। तो GABA A and GABA B are two receptors for GABA neurotransmitter and these both are inhibitory, which makes GABA a purely inhibitory neurotransmitter. ये बात होगी। ग्लाइसिन भी एक इनहिबिटरी neurotransmitter है और ये वो neurotransmitter है जो पाया जाता है स्पाइनल कॉर्ड में और ब्रेन स्टेम के लेवल पर। इसका एगनिस्ट होता है टोरिन एंड बीटा एलानिन और उसका एंटागनिस्ट होता है स्ट्रिक्निन। तो स्ट्रिक्निन पॉइजन कहाँ पर एक्ट करता है? ग्लाइसिन रिसेप्टर पर एक्ट कर रहा होता है, ठीक है। सातवां ये हो गया और प्योरली इनहिबिटरी है। अच्छा, आठवां है हिस्टामिन। हिस्टामिन के H one, H two, H three, three important receptors हैं। एच वन पर हिस्टामिन एक्ट करना होता है, एच थ्री पर भी हिस्टामिन एक्ट करना होता है। एक चीज़ की histamine one and histamine two both are excitatory, histamine three is inhibitory. तो histamine is what kind of receptor, sorry it's what kind of neurotransmitter, mixed neurotransmitter, ठीक है। Then we have the opioid peptides. Opioid peptides या ओपियोइड neurotransmitters के तीन इंपॉर्टेंट रिसेप्टर्स होते हैं, mu receptor, delta receptor and kappa receptor. Mu पर एक्ट करना होता है बेंडोर्फिन नहीं, एंडोर्फिन ने। डेल्टा पर एक्ट करते हैं एनकेफलिन्स एंड कैपा पर एक्ट करते हैं डायनोर्फिन्स, ठीक है। म्यू पे किसने एक्ट करना है? एंडोर्फिन ने। डेल्टा पे किसने एक्ट करना है? एनकेफलिन्स ने। और कैपा पर एक्ट करना है डायनोर्फिन ने। और तीनों का एंटागनिस्ट नालोक्सोन है, तीनों के पॉइजन को नालोक्सोन इनहिबिट सॉरी रिवर्स करता है। और ये ओपियोइड्स भी प्योरली इनहिबिटरी neurotransmitters हैं, ये पता होना चाहिए, ठीक है। टैकीकाइनिन जो हमने न्यूरोकाइनिन्स पढ़े थे, आपको याद होगा एंटी एमेटिक एक्शन में, रिमेंबर। तो टैकीकाइनिन्स या न्यूरोकाइनिन्स, तो neurokinin one, neurokinin two, neurokinin three, ये तीन इंपॉर्टेंट रिसेप्टर्स हैं। न्यूरोकाइनिन वन और वन पे ऐड कर रहा होता है सब्सटेंस पी, जो कि पेन का neurotransmitter, ठीक है। और इसका और ये एक्साइटेटरी है, ठीक है। एन के वन एक्साइटेटरी, इसका neurotransmitter कौन सा है? Substance P. एन के टू पे ऐड करता है न्यूरोकाइनिन ए, एन के थ्री पे ऐड करता है न्यूरोकाइनिन बी, और ये दोनों भी एक्साइटेटरी। तो टैकीकाइनिन्स या न्यूरोकाइनिन्स ये कैसे neurotransmitter हैं? एक्साइटेटरी हैं, ठीक है। और नीचे मैंने इकट्ठे भी लिखते हैं, एक्साइटेटरी में हमारे पास कौन कौन से आ जाते हैं? ग्लूटामेट, एस्पार्टेट और ओरेक्सिन, ठीक है। और ऑरेक्सिन भी एक neurotransmitter जो मैंने अभी यहाँ पर इसकी डिटेल नहीं बताई, लेकिन यू मस्ट नो कि ओरेक्सिन भी एक एक्साइटेटरी neurotransmitter है। तो ग्लूटामेट, एस्पार्टेट और ऑरेक्सिन, इनके बारे में तो आंखें बंद करके बोल सकते हैं, दीज आर एक्साइटेटरी neurotransmitter. इसी तरह इनहिबिटरी में गाबा आता है, ग्लाइसिन आता है और एंडोकैनाबिनॉइड्स आते हैं। गाबा, ग्लाइसिन एंड एंडोकैनाबिनॉइड्स, ये क्या है? इनहिबिटरी neurotransmitter. और मिक्स्ड में सारे आते हैं, acetylcholine, norepinephrine, dopamine, histamine and norepinephrine, acetylcholine, dopamine, serotonin and histamine. तो ये सारे क्या हैं? मिक्स्ड हैं। ये क्या है? इनहिबिटरी। ये क्या है? एक्साइटेटरी। एक्साइटेटरी में कौन कौन से हमने किए? ग्लूटामेट, एस्पार्टेट और ऑरेक्सिन। इनहिबिटरी में किए गाबा, ग्लाइसिन एंड एंडोकैनाबिनॉइड्स। मिक्स्ड में किया हमने एसिटाइलकोलिन, हिस्टामिन, डोपामिन। ऑल हमने डोपामिन के दोनों इनहिबिटरी पढ़े थे, but some of its receptors are having a very minute excitatory activity as well. Histamine और एसिटाइलकोलिन, नॉरएपिनेफ्रिन, डोपामिन और सेरोटोनिन, तो ये हो गए मिक्स्ड वाले। तो these are the neurotransmitters and their receptors. अब हम इनकी डिटेल्स बाकी फर्दर चैप्टर्स में देखते रहेंगे साथ साथ।